साथियों नमस्कार। साथियों, आपने दुबई में फ्लड्स के बारे में सुना होगा, वहाँ पर बाढ़ आ रही है, काफ़ी कुछ अस्त व्यस्त हो गया है, पानी अभी भी भरा हुआ है, फ्लाइट्स डिले चल रही हैं, अर्थव्यवस्था काफ़ी डाउन चली गई है, कई दिक्कतों का सामना दुबई को करना पड़ रहा है। इस बारे में कई लोगों ने मेरे से कहा कि भाई एक वीडियो बनाइए, बताइए वहाँ पर फ्लड्स क्यों आ रहे हैं। मैंने कहा बिल्कुल बनाएंगे, लेकिन इस बीच हम कुछ वीडियोस ऐसे भी देख रहे हैं जिसमें लोगों का कहना यह है कि दुबई में कभी इतनी बारिश नहीं आती थी, कभी बाढ़ नहीं आती थी, ये बाढ़ इसलिए आ रही है क्योंकि वहाँ पर एक हिंदू मंदिर बन गया है। हालांकि हिंदू मंदिर पहले भी था UAE में, लेकिन लोगों को भाई आधी इन्फॉर्मेशन दे दो और भड़का दो, चुनाव का टाइम है तो और भड़का दो। तो लोगों को इस तरह से भड़काया गया कि भाई मंदिर वहाँ बन गया है इसलिए ऊपर वाले ने वहाँ पर प्रलय एक तरीके से ला दी है कि ऐसी चीज़ें आपको नहीं करनी, ये काफिरों का मंदिर वहाँ कैसे बन रहा है, ये नहीं बनना चाहिए, ऊपर वाले का संदेश है, ऐसा कहा जा रहा है। मैंने कहा कि भाई इस देश में तो कुछ हो उसके लिए भी इनको जिम्मेदार ठहरा दिया जाता है कि इनकी वजह से सब हो रहा है। अब तो विदेशों में भी कुछ हो रहा है तो उसके लिए भी यही जिम्मेदार हैं या भारत जिम्मेदार है। हैरानी की बात है।
उन्होंने वहाँ पे मंदिर बनाया है और उन्होंने वहाँ पे वो काम गैर इस्लामी काम किए हैं, तो ये तो अजाब आना ही था। और मंदिर बन चुका है, वो देखें कितनी ज़बरदस्त बारिश हुई है कि अल्लाह ताला ने उनको नसीहत की है कि वहाँ पे नसीहत की है कि ये काम किया किया है। हालांकि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारे पैगंबर आए हैं उनको अल्लाह ताला ने इसलिए भेजा था कि यहाँ पे बुत की पूजा नहीं करनी।
खैर, हमें इन लोगों से मतलब नहीं है, हम इस बात पर डिस्कशन करेंगे कि दुबई में बाढ़ आई क्यों। तो देखिए, दुबई एक ऐसा शहर या पूरा UAE एक ऐसा देश है जो अच्छा खासा बिल्डिंग से घिरा हुआ है, पूरी तरह से मॉडर्नाइज्ड है, हर तरह की सुविधा है, बिजली है, पानी है, सब व्यवस्थाएं हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आज इस मॉडर्न शहर की स्थिति ये हो गई है कि पूरी तरह से डूब गया है, मामला अस्त व्यस्त हो गया है, फ्लाइट्स भी डिले चल रही हैं और दुनिया का दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा बिजी एयरपोर्ट इस समय ठप पड़ा है। हालांकि इस बात को भी पाँच छः दिन हो गए, मामला अभी भी वहाँ पर ऐसा का ऐसा ही है। ऐसा क्यों हो रहा है साहब? इस चमकते दमकते शहर की स्थिति एकदम डूबे हुए शहर जैसी क्यों हो गई? उसके कुछ कारण हैं जिस पर हमें चर्चा करनी है। तो देखिए, एक पूरा सिस्टम समझते हैं। UAE नाम का एक देश है जिसमें टोटल सेवन एमिरेट्स हैं, ठीक है साहब। इनमें से एक है दुबई, जिसकी हम चर्चा बार बार कर रहे हैं। UAE चूंकि एक डेजर्ट वाला एरिया है, यहाँ पर हमेशा मरुस्थल जैसी स्थिति ही रहती है, यहाँ बारिश नहीं पड़ती। अगर हम geography के पर्सपेक्टिव से देखें तो हमारे पूरे ग्लोब में कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ बारिश नहीं पड़ती और हमेशा डेजर्ट बना रहता है। जैसे जैसे मैं आपको बना के दिखाऊं, अगर हमारा इक्वेटर लें, बीस डिग्री नॉर्थ लें और लगभग लगभग तीस डिग्री नॉर्थ ले लें, ठीक है। सेम साउथ में ट्वेंटी डिग्री लैटिट्यूड्स ले लें और थर्टी डिग्री लैटिट्यूड ले लें। तो ये जो जोन होता है बीस से तीस का, जो geography वाले लोग हैं वो जानते हैं, इस पोर्शन में हवाएँ नीचे की तरफ बैठती हैं या नीचे की तरफ उतरती हैं, जिसकी वजह से बारिश इस क्षेत्र में होती नहीं है। और दुनिया के जितने भी मरुस्थल हैं, जितने भी नामचीन मरुस्थल, चाहे आप अरे, अरेबियन पेनिनसुला की बात कर लो, दुबई, सऊदी, इन सब एरिया की बात कर लो, यहाँ के डेजर्ट हो गए, या आप यूएसए के पास में डेजर्ट है वहाँ पर बात कर लो, या सहारा की बात कर लो, अफ्रीका के डेजर्ट की बात कर लें, जहाँ कहीं भी देखेंगे दुनिया के ज़्यादातर डेजर्ट्स जो हैं, मरुस्थल जो हैं, बीस से तीस डिग्री के बेल्ट में ही पाए जाते हैं, चाहे उत्तर की बात हो तो चाहे दक्षिण की हो। दक्षिण में भी आप देख सकते हैं एटाकामा है, उधर देखेंगे कालाहारी है, नामिब है, उधर अफ्रीका में, उधर ऑस्ट्रेलिया में देखेंगे तो कई सारे डेजर्ट हैं, सैंडी डेजर्ट है, गिब्सन डेजर्ट है, विक्टोरिया डेजर्ट है, पूरा का पूरा बीस से तीस के बीच में ही है, क्योंकि यहाँ पर हवाएँ क्या होती हैं, ऊपर से नीचे की तरफ बैठ रही होती हैं। देखिए दो प्रक्रियाएं होती हैं, जैसे किसी जगह पर टेम्परेचर ज़्यादा हो जाए तो हवा गर्म हो जाती है, गर्म होकर के ऊपर की तरफ उठने लगती है, हल्की होकर के। जब हवा गर्म होकर के ऊपर उठ जाती है तो अपने साथ जल की बूंदें भी लेकर के जाती है, क्योंकि इवेपोरेशन होता है, वाष्पीकरण होता है, जल की बूंदें अपने साथ ले जाती है। जब एक हाइट पर पहुंच जाती है तो हवा ठंडी होने लगती है, क्योंकि ऊपर टेम्परेचर कम है। हवा ठंडी होने के बाद वो जो बूंदें लेकर के गई थी उनको कंडेंस करा देती है, यानी कि उनमें संघनन होने लगता है। जो जलवाष्प थी वो ठंडी होकर के जल की बूंदें बन जाती हैं छोटी छोटी सी, और किसी एक कण के इर्द गिर्द संघनन होता है, उनका कंडेंसेशन होता है और बादल बना लेती है। जब बादल का वजन इतना ज़्यादा हो जाए कि आसमान में टिक ना सके तो ग्रेविटी के प्रभाव में बारिश होने लगती है, कहीं बर्फ़ गिरने लगती है, कहीं कुछ होने लगता है। तो हवा ऊपर जाएगी पानी लेकर के, तभी तो पानी नीचे आएगा ठंडा होकर के। लेकिन कुछ स्थान ऐसे होते हैं जहां हवा गर्म होकर ऊपर नहीं उठती, वहां हवा ऊपर से नीचे की तरफ बैठती है। प्रेशर बेल्ट्स का एक अच्छा खासा पूरा कॉन्सेप्ट है, उसमें पता चलता है ये। तो जब हवा ऊपर से नीचे बैठती है तो कभी बारिश नहीं कराती। क्यों? क्योंकि जब भी हवा ऊपर से नीचे की तरफ बैठती है तो धरती की तरफ आ रही होती है। देखिए ये मान लीजिए हमारा सरफेस है, तो जब भी हवा ऊपर से नीचे की तरफ बैठती है तो सरफेस के करीब आ रही होती है और हमारा सरफेस ऑलरेडी गर्म होता है। गर्म क्यों होता है? क्योंकि ये सन की लाइट को एब्जॉर्ब कर लेता है, एब्जॉर्ब करने की वजह से गर्म हो जाता है और एक हीट सोर्स की तरह काम करता है। बात समझिएगा। तो जब भी हवा ऊपर से नीचे सब्सिडेंस कर रही होगी, अवरोहण कर रही होगी, तो गर्म होती हुई आती है और गर्म होने के कारण अगर उसमें कोई जलवाष्प है भी तो जलवाष्प या वाटर वेपर ठंडी होने के बजाय और गर्म हो जाती है। और जब वाटर वेपर गर्म हो जाएगी तो बरसेगी कैसे? वो बरसती तो तब है जब कंडेंसेशन की वजह से ठंडी हो और जल की बूंदें बने, तब वो गिरती है नीचे बारिश के रूप में। तो यहाँ तो मामला ही उल्टा हो रहा है। इसलिए जब भी सब्सिडेंस हो रहा होगा तो रेन नहीं होगी।
क्योंकि हीट सोर्स के पास आ रहे हैं, मामला गर्म हो रहा है, हवा गर्म हो रही है। एक तो रीजन ये है, और दूसरा रीजन ये है कि ऊपर कोई वाटर का सोर्स ही नहीं है, वाटर सोर्स ऊपर है ही नहीं, पानी लाएगी कहाँ से? नीचे से ऊपर जा रही थी तो यहाँ से पानी का एवेपोरेशन हो रहा था तो पानी को ऊपर ले जा रही थी, ऊपर से नीचे कहाँ से पानी लाएगी? इसलिए 20 से 30 डिग्री के बीच में बारिश नहीं होती और दुबई भी उसी क्षेत्र में आता है। अब जब बारिश नहीं होती तो दुबई के लोग पानी के लिए करते क्या हैं? पीने का पानी या अन्य चीज़ों के लिए ये लोग करते हैं Cloud seeding. जो UAE वाले हैं या आसपास के जो देश हैं वो पानी की उपलब्धता के लिए दो काम करते हैं। एक तो करते हैं Cloud seeding, मैं Cloud seeding भी बताऊंगा अभी क्या होता है, और दूसरा ये करते हैं कि जो ओशियन का वाटर होता है या सी वाटर होता है उसे करते हैं प्योरीफाई। प्योरीफिकेशन के लिए इन्होंने बड़े बड़े प्लांट लगा रखे हैं जिससे पानी प्योरीफाई होकर के इनको मिलता है। Cloud seeding क्या होता है? Cloud seeding होता है एक तरह से Artificial rain कराना। Artificial rain क्या होता है? Artificial rain होता है नॉर्मली पानी जब गर्म हो जाता है तो इवेपोरेट करता है, पानी ऊपर पहुंचता है, ऊपर पहुंचने के बाद में जो वेपर ऊपर पहुंची है, जो पानी वेपर का रूप लेकर के ऊपर पहुंचा है, ये यहाँ पर टेम्परेचर कम होने के कारण ठंडा होने लगता है। और पानी जब ठंडा होने लगता है और उसे धूल का कण मिल जाए कहीं या कोई गैस का कण मिल जाए तो उस कण पर पानी की जो वाष्प है वो टिक जाती है और टिक करके ठंडी होने लग जाती है और ठंडी होकर के वहीं जम जाती है उस कण के आसपास। तो जैसे कोई कण मिला उसके इर्द गिर्द ऐसे बूंद जम जाएगी, इसके इर्द गिर्द जम जाएगी, यहाँ जम जाएगी, यहाँ जम जाएगी, और ऐसे कई सारे बूंदें जब जम जाती हैं तो जमने के बाद एक बड़ा सा क्लाउड बना लेती हैं मिलकर के। और जब इस क्लाउड का वजन ज़रूरत से ज़्यादा हो जाता है तो ये ग्रेविटी के प्रभाव में नीचे गिर जाता है या बरसने लग जाता है। इसी को कहते हैं रेनिंग। ये नेचुरल तरीका है। अब Cloud seeding में क्या होता है, आर्टिफिशियल तरीके में क्या होता है? आर्टिफिशियल में जानबूझ करके बादल बनाया जाता है, बादल बन नहीं बन नहीं रहा होता लेकिन फिर भी बना दिया जाता है। कैसे? एक एरोप्लेन के माध्यम से, देखिए एक एरोप्लेन के माध्यम से या किसी जेट के माध्यम से कुछ पार्टिकल्स को जानबूझ के स्प्रे किया जाता है एटमॉस्फेयर में, स्प्रे छिड़का जाता है। ये पार्टिकल्स कुछ गैसेस के होते हैं, जैसे silver iodide हो गए, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड हो गई, पोटेशियम आयोडाइड हो गया। ये क्या करते हैं, वातावरण में जाकर के, एटमॉस्फेयर में जाकर के कण का काम करते हैं। कण मतलब जिसकी मैं बात कर रहा था, ये आ, इस पार्टिकल का काम करते हैं। इस कण को टेक्निकली हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई बोलते हैं। तो ये जो कण है, छोटा छोटा आपको पार्टिकल दिख रहा है, इसका काम करती है silver iodide जो जेट के द्वारा छिड़की जाती है। और जैसे ही वहां कण पहुंच जाते हैं तो जो भी वहां पे जलवाष्प होती है जल्दी से उस कणों पर चिपक करके ठंडी होने लग जाती है।
Artificial रेनिंग में ये किया जाता है। और जितनी जल्दी वो ठंडी होंगी, जितनी जल्दी आपस में जुड़ेंगी, उतना ज़्यादा बादल बनेगा, जितनी जल्दी बादल बनेगा उतनी जल्दी बरसेगा। तो ये जो मेघों का बीजारोपण हो रहा है, क्लाउड सीडिंग, बीज टाइप का डाल दिया जा रहा है जिस पर क्लाउड बन जा रहे हैं, इसे कहते हैं Artificial rain का प्रोसेस। तो दुबई तथा UAE और आसपास के देश लोग इस टाइप के मेथड से बारिश करते आ रहे हैं लंबे समय से। इन्होंने इस बार भी वही किया, लेकिन इस बार चीज़ें बैकफायर कर गई और बैकफायर ऐसे कर गई कि ये कुछ ज़्यादा ही हो गया और इससे रेन कुछ ज़्यादा ही आ गई। Cloud seeding में मैं बता चुका हूँ, जैसे ये सिल्वर आयोडाइड है, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है, आयो, इसके इर्द गिर्द पानी की बूंद ठंडी होने लग जाती है और जल्दी जल्दी ठंडी होकर के बादल बना लेती है और जितनी जल्दी बादल बनता है उतनी जल्दी बरसने लगता है। इसे कहते हैं आर्टिफिशियल रेनिंग या Cloud seeding. अब साहब होता क्या है कि इन लोगों ने, जो दुबई वाले हैं, इन्होंने दुबई में जो फ्लड आया है, क्यों आया है, इसकी भी बात करते हैं। पहला तो इन्होंने ये Cloud seeding कर दी। Cloud seeding बैकफायर कर गई, कुछ ज़्यादा हो गई, इससे बारिश ज़्यादा हो गई। पहला काम, बारिश कितनी हुई, इतनी हुई 24 घंटे में उतनी बारिश बरस ली जितनी वहां पर दो साल में बरसती थी, लगभग लगभग छः इंच के आसपास। दूसरी गलती इनसे ये हुई, इनसे क्या हुई, वो टेक्निकल इनका एरर है कि इन्होंने अपने ड्रेनेज सिस्टम अच्छा नहीं बना रखा। ड्रेनेज सिस्टम का फॉल्ट है, जैसे हमारे भारत में भी नाली और नाले का तंत्र बिल्कुल बेकार है, थोड़ी सी बारिश पड़ती है तो हमारे यहाँ भी बाढ़ आ जाती है, लेकिन इनके यहाँ तो और ही बेकार है, ये तो उसके बारे में सोचते ही नहीं है, क्योंकि जहाँ पर पानी नहीं है वहाँ पानी को निकालने की व्यवस्था बनाई क्यों, तो वहाँ पर नाले नाली कुछ है ही नहीं इस टाइप का, जिससे कि पानी अगर बरस जाए ज़रूरत से ज़्यादा तो उसे निकाला जा सके शहर के बाहर, ऐसी कोई व्यवस्था ही नहीं है। तो इसलिए भी पुअर ड्रेनेज सिस्टम की वजह से भी जो बारिश है उसका इफेक्ट ज़्यादा हो गया। ये इनकी दूसरी कमी है। और तीसरा है आपका climate change का फैक्टर। climate change यानी जलवायु परिवर्तन हो रहा है। आपको पता है कि Global warming हो रही है। Global warming का मतलब पूरा जो ग्लोब है वो वार्म हो रहा है, गर्म हो रहा है, इसका एवरेज टेम्परेचर बढ़ रहा है। एवरेज टेम्परेचर बढ़ने की वजह से कहीं पर ग्लेशियर जल्दी पिघल रहे हैं, कहीं पर एवरेज तापमान ज़्यादा हो जा रहा है तो हवा ज़्यादा गर्म हो जा रही है, और हवा जब ज़्यादा गर्म हो जाती है तो हवा के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस होता है वो ज़्यादा हो जाता है, और हवा के पार्टिकल्स के बीच में जब स्पेस ज़्यादा हो जाएगा, हवा गर्म होकर जब फैल जाएगी तो उसमें जल की बूंदें ज़्यादा से ज़्यादा प्रवेश कर सकती हैं, और जब जल की बूंदें ज़्यादा से ज़्यादा प्रवेश कर जाएंगी तो ज़्यादा पानी ऊपर पहुंच जाएगा, ज़्यादा पानी ऊपर पहुंच जाएगा, बादल भी घने बनेंगे, घने बनेंगे, बारिश भी ज़्यादा होगी। तो climate change की वजह से भी इनके क्लाउड ज़्यादा बन रहे हैं और बारिश ज़्यादा हो रही है, मतलब एयर का स्पेस बढ़ गया। लेकिन आप कहेंगे कि अभी आपने कहा कि वहाँ पे प्रेशर बेल्ट की वजह से हवा नीचे उतर रही है, तो फिर ये बारिश हो कैसे रही है? बारिश हो ऐसे रही है कि एक तो आर्टिफिशियल ये कर ही रहे हैं, वो तो आप कर ही सकते हैं, उसमें क्या कर सकते हैं, हवा नीचे बैठे चाहे खुद ले जाकर के आप व्यवस्था कर रहे हैं। दूसरा हो क्या रहा है कि जैसे जैसे climate change हो रहा है वैसे वैसे कुछ वेदर फिनोमेना होते हैं, कुछ मौसमी घटनाएं होती हैं, जैसे एल नीनो हो गया, ला नीना हो गया, पॉजिटिव आईओडी हो गया, नेगेटिव आईओ आईओडी हो गया। इन सब का भी अकरेंस कभी भी हो जाता है और कभी भी खत्म हो जाता है। इनके भी जो अकरेंस है उनमें एक फ्लक्चुएशन आने लग गया है। अब आप कहेंगे पॉजिटिव आईओडी, एल नीनो, ला नीना क्या होता है? ये एक विस्तृत एक पार्ट है। पॉजिटिव आईओडी का मतलब बस इतना सा है कि जो आपका हिंद महासागर है उसके जो दो पार्ट हैं, जिनमें एक हम देखते हैं, देखिए ये है आपका बे ऑफ बंगाल और ये आपका अरेबियन सी। जब जब अरब सागर का तापमान बंगाल की खाड़ी के तापमान की तुलना में कुछ ज़्यादा हो जाए तो इसे कहते हैं पॉजिटिव आईओडी। ठीक है, एक geography का टर्म है। हुआ क्या है इस बार, एक तो यहाँ का तापमान ज़्यादा हो गया है जिसकी वजह से इवेपोरेशन ज़्यादा हो गया है, वाष्पीकरण ज़्यादा हो गया है। जब वाष्पीकरण ज़्यादा हो जाएगा, तापमान यहाँ का ज़्यादा है ही, climate change की वजह से तापमान ज़्यादा है ही, प्लस ऊपर से आप Cloud seeding कर रहे हो तो ऊपर जल की बूंदें पहुंची गई हैं, आपने प्लेटफॉर्म दे दिया उनको ठंडा होने के लिए, तो बारिश तो होगी होगी। This is the reason. इस जगह का तापमान ज़्यादा होने की वजह से इवेपोरेशन भी ज़्यादा हुआ, ऊपर पानी भी ज़्यादा पहुंच गया है। वो बात अलग है, बरस नहीं रहा था नॉर्मली, लेकिन आपने Cloud seeding करके उसे भी बरसा दिया। ये एक फैक्टर है इनका, आप देख सकते हैं जो क्लाउड्स हैं UAE में प्रवेश कर रहे हैं। अगला एक और जो फैक्टर यहाँ पर देखने को मिला वो ये कि ओमान के नीचे, ओमान के उस तरफ ईस्ट में देखेंगे तो एक स्टॉर्म जनरेट हो रहा था। स्टॉर्म होता है तूफान। ये तूफान भी जनरेट होता होता दुबई की तरफ पहुंच गया। यहां पर एक तूफान बन रहा था, वो तूफान हवाओं के प्रभाव में क्या हुआ, इस तरफ चला गया। इसकी वजह से भी यहां पर तूफान के साथ साथ जल की बूंदें गई, उसकी वजह से भी जल की मात्रा बढ़ गई, या बारिश हुई तो बारिश की मात्रा बढ़ गई। आप कहेंगे तूफान इधर ही क्यों गया, इधर क्यों नहीं गया, उधर क्यों नहीं गया, उसका भी रीजन है। तूफान क्या है, एक हाई प्रेशर का जोन है, हाई प्रेशर का जोन है। तो हवा कभी भी हाई प्रेशर पर होगी तो हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाने का प्रयास करेगी। आप एक गुब्बारे में सुई से छेद करिएगा तो हवा बाहर की तरफ निकलती है गुब्बारे से। क्यों? क्योंकि बाहर प्रेशर कम है, गुब्बारे के अंदर ज़्यादा है। तो हाई प्रेशर से तूफान का जो गोला है हाई प्रेशर का होता है, ये लो प्रेशर की तरफ आकर्षित होता है, चाहे लो प्रेशर कहीं भी हो। और ये लो प्रेशर बनता है ज़्यादा ऐसे इलाकों में जहां पर अर्बनाइजेशन ज़्यादा है। अर्बनाइजेशन का मतलब होता है शहरीकरण। शहरीकरण से हमारा तात्पर्य है जहां पर बिल्डिंग ज़्यादा हो, जहां पर सड़कें ज़्यादा हों, जहां पर कंक्रीट का प्रयोग ज़्यादा हो। तो जब बिल्डिंग ज़्यादा होगी तो कंक्रीट का प्रयोग भी ज़्यादा होगा। कंक्रीट क्या करती है, हीट को ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेती है, गर्मी को ज़्यादा अवशोषित कर लेती है। पक्की सड़कें भी गर्मी को अवशोषित कर लेती हैं। इससे क्या होता है, जब गर्मी ज़्यादा आ जाती है उस शहर का नॉर्मल तापमान बढ़ जाता है। जब किसी शहर का नॉर्मल तापमान बढ़ जाए या एवरेज तापमान बढ़ जाए तो इस जो शहर है इसको हम बोलते हैं अर्बन हीट आइलैंड। अर्बन यानी शहरी ऊष्माद्वीप बोलते हैं। जब अर्बन हीट आइलैंड ये बन जाएगा, जब पूरे पूरे शहर का तापमान एवरेज से ज़्यादा हो जाएगा, तो यहाँ पर जो हवा फंसी हुई है उसका तापमान भी ज़्यादा हो जाएगा। और जब हवा का तापमान ज़्यादा हो जाएगा तो हवा गर्म होकर के ऊपर की तरफ उठने लगेगी, और जब हवा गर्म होकर के ऊपर की तरफ उठने का प्रयास करेगी तो वहाँ पर नीचे लो प्रेशर बन जाएगा। हालांकि हवा ऊपर से भी नीचे बैठ रही है, लेकिन जब नीचे से भी उठने का प्रयास कर रही है, ऊपर से भी बैठ रही है, तो बैठने वाली का प्रभाव कम हो जाएगा और यहाँ पर लो प्रेशर जैसा जनरेट हो जाएगा। इस लो प्रेशर जनरेशन की वजह से जो हाई प्रेशर कहीं और बना हुआ है तूफान के रूप में, तूफान के रूप में कहीं और हाई प्रेशर बना हुआ है, वो इधर आकर्षित हो जाएगा और अपने साथ जल की बूंदें भी ले आएगा जो इवेपोरेशन की वजह से समुद्र में बनी हुई थी। ये भी एक रीजन है इनके यहाँ बारिश होने का। तो ये कुछ मेन कारण हैं जो फ्लड्स लेकर के आए हैं दुबई के अंदर, और ये आने वाले समय में होता रहेगा क्योंकि एक्सट्रीम वेदर फिनोमेना हो रहे हैं। एक्सट्रीम वेदर फिनोमेना का मतलब गर्मी पड़ रही है तो बहुत पड़ रही है, सर्दी पड़ रही है तो बहुत पड़ रही है, बारिश हो रही है तो बहुत हो रही है, बर्फ पड़ रही है तो बहुत पड़ रही है। ये सब climate change की वजह से, तापमान बढ़ जाने की वजह से। ये रीज़न है कि दुबई हमारा जो है डूब रहा है, ना कि रीज़न ये है कि वह मंदिर बन गया है। जितना ज़्यादा आप कंस्ट्रक्शन करेंगे उतना ज़्यादा लो प्रेशर बनेगा आपके यहाँ, उतना ही ज़्यादा चांसेस हैं कि वहाँ पर साइक्लोन आ सकता है, चक्रवात आ सकता है, तूफान आ सकता है। तूफान अगर पानी के ऊपर से होकर के आ रहा है, यानी चक्रवात का छोटा रूप लेकर के आ रहा है, तो हो सकता है जल की बूंदें भी लेकर के आए, या तो बारिश करवा देगा या हो सकता है फ्लड करा दे, समुद्र का ही पानी ले आए, ये भी करा सकता है। These are the reasons. उम्मीद है मैं अपनी बात को समझा पाया हूँ। और अगर इसमें और कोई न्यूज़ आती है, कहीं और घटना पता चलती है, geography के रिसर्च पेपर में कोई बात आती है, तो उसे भी डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।